नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel study with Ashok में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है क्रोनी कैपिटलिज्म। ठीक दोस्तों, एक कहावत है कि बिना अर्थ के कोई तंत्र नहीं होता है। यहाँ दोस्तों अर्थ से संबंध है धन का और तंत्र से सिस्टम, मतलब है सिस्टम का। दुनिया में पूंजीवाद, साम्यवाद, समाजवाद और मिश्रित अर्थव्यवस्था जैसी कई आर्थिक प्रणालियाँ हैं। इन सभी प्रणालियों में उत्पादन के चार कारक हैं: भूमि, श्रम, पूंजी और उद्यमी। उत्पादन का चौथा कारक अर्थात उद्यमी दुनिया में कई औद्योगिक क्रांतियों के लिए जिम्मेदार हैं। किसी उद्यमी की सफलता काफ़ी हद तक संबंधित देश की सरकार के राजनैतिक समर्थन पर निर्भर करती है। जैसे जैसे हम अधिक आर्थिक और तकनीकी विकास कर रहे हैं, आय और असमानता दिन प्रतिदिन बढ़ रही है, जिसका मुख्य कारण है राजनेताओं और उद्यमियों के बीच एक मजबूत साठगांठ। इस साठगांठ को ही क्रोनी कैपिटलिज्म कहा जाता है। दोस्तों, इसके अर्थ की यदि हम बात करें तो क्रोनी कैपिटलिज्म ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार क्रोनी का शाब्दिक अर्थ होता है अ क्लोज फ्रेंड और कंपेनियन, यानी कि करीबी दोस्त या सखा। यह शब्द ग्रीक भाषा के शब्द क्रोनियोज से बना है, जिसका अर्थ होता है लंबे समय तक टिकने वाला। क्रोनी कैपिटलिज्म का अर्थ ऐसी अर्थव्यवस्था से है जिसमें एक बिजनेस की सफलता बाजार की शक्तियों के द्वारा नहीं, बल्कि राजनीतिक और वर्ग व्यापारी के बीच साठगांठ पर निर्भर करती है। इसमें सरकार ऐसी नीतियाँ बनाती है जिससे एक विशेष वर्ग को लाभ होता है और यह लाभ कमाने वाला वर्ग भी सरकार को कुछ लाभ ट्रांसफ़र करता रहता है। एक व्यवसाय की सफलता सरकार द्वारा सरकारी अनुदान देना, लचर कर संरचना और अपनी पसंद के लोगों को टेंडर देना, व्यापारी वर्ग के हितों के लिए नीतियाँ बनाना, प्रतियोगिता को रोकना, नई फर्मों के प्रवेश को रोकना और अन्य तरह से व्यापारिक सहयोग शामिल हैं। क्रोनी कैपिटलिज्म इंडेक्स, दोस्तों यदि हम इसकी बात करें इंडेक्स की, तो यह सूचकांक इस बात की गणना करता है कि उद्योगों में कितनी आर्थिक गतिविधियाँ होती हैं जो कि क्रोनिज्म से ग्रस्त हैं। क्रोनिक कैपिटलिज्म इंडेक्स 2014 में जर्मनी सबसे साफ सुथरा देश था, जहां देश का सिर्फ एक व्यापारी या कह लें कि एक अरबपति क्रोनियन क्षेत्रों से अपनी संपत्ति लाता था। दूसरी ओर रूस सबसे खराब रैंक पर था, जहां देश का 18% धन देश के क्रोनी क्षेत्रों से आता था। क्रोनिक कैपिटलिज्म इंडेक्स 2014, दोस्तों भारत को क्रोनिक कैपिटलिज्म इंडेक्स में नौवें स्थान पर रखा गया था। यहाँ देश की जीडीपी का 3.4% हिस्सा क्रोनिज्म क्षेत्र से आता था। क्रोनिक कैपिटलिज्म इंडेक्स 2016 में रूस सबसे खराब देश में था, जिसके बाद मलेशिया को दूसरी रैंक, फिलीपींस को तीसरी रैंक और सिंगापुर को चौथी रैंक पर रखा गया था।
क्रोनी कैपिटलिज्म के उदाहरण क्या हैं? तो इसके हम उदाहरण की बात करें तो यदि आप भारत के अरबपतियों की सूची देखें तो उनमें से कुछ ने पिछले कुछ वर्षों में अपनी कुल संपत्ति में कई गुना वृद्धि की है और टॉप दस अमीरों की सूची में जगह बना ली है। यह सब क्रोनिक कैपिटलिज्म का ही परिणाम है। ऑक्सफैम की रिपोर्ट 2019 के अनुसार पब्लिक गुड या प्राइवेट वेल्थ शीर्षक से पता चला है कि भारत के शीर्ष 10 प्रतिशत अमीर कुल 77.4 प्रतिशत राष्ट्रीय संपत्ति के मालिक हैं। दूसरी तरफ भारत को निचले पायदान की 60 प्रतिशत आबादी राष्ट्रीय संपत्ति का केवल 4.8 प्रतिशत रखती है। इस क्रोनी कैपिटलिज्म का ही परिणाम है कि भारत और दुनिया में अमीर व्यक्ति और अमीर और गरीब व्यक्ति और गरीब होता जा रहा है। इसलिए यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि क्रोनी कैपिटलिज्म से देश और दुनिया की कुल संपत्ति केवल कुछ लोगों के हाथों में केंद्रित होती जा रही है और साढ़े सात करोड़ आबादी का बड़ा हिस्सा आज भी भूखे पेट सोने को मजबूर है। दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी? यदि अच्छी लगे तो please like, comments and subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।